हलो गाई असलाम अलेकूं वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं चावल की रोटी एकदम मस्यदार एकदम यम्मी और एकदम बहुत ही हल्दी क्रिस्पी तो चले शुरू करते हैं एकदम बहुत ही यम्मी बनने वाली है और जैसे कि मैंने बोला बहुत ही हल्दी भी बनने वाली है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करने के बाद राइट साइड में जो आपको सबसे पहले मिले तो चलते हैं इंक्रीडियंट्स की और यह देखे मैंने ले लिया है चावल का आटा और हम इसमें अब वन बै वन इंक्रीडियंट्स आट करते जाएंगे तो फस्ट मैं इसमें आचली डाल रही हूं सारे वेजिटेबल्स जैसे मैंने यहां पे डाल ऐ मिले यहां आथे ऑनियंट्स इन घेस चाली मिले ओनियस एक डम बारी है ओनियुट्स कटे हुए कर्यान्डर लिवस कते हैं और दो भी कण मेंक्च घ्रीवव और अब मैं आथ याम डेक श्ली आ पेटे पे जिल्समें प्रका बाल वन किता हैं सब्समें अब डालने यहां थोड़ा सा अब हम इसमें एड कर लेते हैं नमक नमक स्वादा नुसार जैसे आप कितने आपने लिया है आटा इसके हिसाब से आप डाले तो आप हमें इसे कर लेना है अच्छे से मिक्स जो है आप अच्छे से करें जो आपके हाथ से जो है आपके विजिटेबल्स जो आपन में इसी चम्ट करने के कने के बादए के अधा की चुझा के लिए में इस हमें कर लिए, इस की चाषा चान पानी स्मक्राइश को हुआ हमसी कर लेए, तो यह देखें इसे करके जैसे स्टार्टिंग में जब आप पानी डालोगे तो आप इसे करके थोड़ा हाथ में जो है वेजिटेबल और आटा जो हम अच्छे से मिक्स अप कर लें इसके बाद आटा जालके गुना स्टार्ट कर लीजिए आपको इतनी हद तक करना है जैसे आप हमारे रोटी अब हम जैसे आटा गुनते हैं बस उतनी हद तक एकदम बहुत ही सकत भी नहीं बनाना है और बहुत ही रनी भी नहीं बनाना है तो एकदम रडी होने के बाद मैं आ इसमें हमने वेची सारे अच्छे से डाला है तो थोड़ा टाइम तो लगेगा तो यह देखें इसे करके मैं अच्छे से बाइंड कर लूँगी अभी तो यह देखें फ्रेंड्स हमारी जो बैंडिंग है अभी स्टार्ट होने लगी है जिसे आप देख रहे हैं देखें आप जो है इस हद तक अच्छे से बैंड करें ताकि यह जो नीचे वाला पोडर है सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए देखें एक दम से जैसे चपाती का डो मैंने बोला था ऐसे बना लेना है बना के इसको अब हम साइब में रख ले थे हैं थोड़ी देर के लिए in the meanwhile यह देखें मैंने एक कवर ले लिया है कवर आपको जो है एन डल्स जो सामने आते हैं आपको उसको कट कर लेना है बस और आजू बाजू से कट कर लेंगे तो ऐसा हो जाएगा इसके उपर अब हम दाल लेते हैं आइल आप कवर भी यूज कर सकते हो या जो मौस का पत्ता आता है आप वो भी यूज कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन डावेलिबिलिटी आपके घर में ज़व भी अवेलिबल है तो यह द जाना है बस हाँ से तो जो है हमारी चावल की रोटी बन जाती है मतलब शेप में आ जाती है बेलन का यूज नहीं करना है विकॉज इसमें हमने विजीज डाले है तो क्या होता है न वो तूट जाती है रोटी देखें इसे ऑईल यूज करें उपर से प्रेस करने के लिए औ आप यूज ना करें यज नदू है यहाँ तवा गरिया रख लें एकदम लूफ ले तवा गरम के लिए रख लें जब तक कि आप यहां पे यह जो है रोटी प्रेस कर रहे हैं इसके बाद जो हैं हम नेक्ट बोसेस बताएंगे तो देखें एकदम से गोल-गोल हमारा चाव अब देखिए तवा जो है मैंने लो फ्लेम में गरम के रिए रख लिया है जिसे के हम यहां पे कवर यूज़ कर रहे हैं तो हमें दे हुए ऐसे डाल के बस दो सकेंड के लिए से छोड़ना है जिसे आपका तवा जो है थोड़ा सगरम होके रहेगा आप वन साइट से देखे अब इसे करते हुए प्रेस करते हुए आप इसे ऊपर से जब आप उठाएंगे तो श्टिकीनिस जो आपका रोटी लगके रहेगी कवर को वो छूटने लगेगी तो देखे ऐसे करके थोड़ा थोड़ा सा आप इसे करें और तवा एकदम से गरम रहेगा तो आपका जो आ का शेप भी जो है करेक्ट है आप माउस का पता यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा विकॉज कवर है तो लग सकता है माउस का पता जो है नहीं लगेगा अब हम इसे साइट से ऑईल दालेंगे तैकि वन साइड अच्छे से कुख हो जाए अब हम इसे पलट लेत लो या मीडियम फ्लेम में रखके बनाई है इसे बहुत की क्रिस्पी बनने वाली है एंड अगीन जो है आपका विजिटेबल सारे आपने डाला है बहुत ही हिल्दी है चावल की रोटी है नास्टे के टाइम में या स्नैक्स के टाइम में आप बच्छों को अच्छे से जो अच्छ से हो गई है तो आज लगी कर लेते हैं देखे एक सबहुत ही अच्छी बन गई है हमारी जो चावल की रोटी है बन के तैय तो थे हैं अच्छ करने वाली हूं तो चले टेस्ट करते हैं कैसी बनी है देखे मैं इसे चितनी में डाला और टेस्ट किया वेरी यमी अब भी ज़रूर से ट्राइ करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए असलाम अलेकूं